बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से लेकर पुलिस के आला अधिकारी समय समय पर पुलिस जवानों को सुशासन और आम जनता से मधुर व्यवहार कराने का पाठ पढ़ाते हैं, लेकिन इसके बाद भी पुलिसकर्मियों की कार्यशैली में कोई सुधार नहीं हो रहा है, जिसका एक नजारा भागलपुर जिले में देखने को मिला, जहां SSP बिना वर्दी में कानून व्यवस्था का जायजा लेने निकले तो एक दरोगा ने जमकर हड़का दिया।
वीडियो में दिख रहा है कि रात के वक्त निकले SSP बाबूराम थाने के सामने बाइक चोरी की शिकायत लिए खड़े हैं। उनकी बात सुनकर वहां मौजूद दरोगा कह रहे हैं कि अरे साथ में लेकर जाते जहां गए थे, हमको तो नहीं लगता कि आपकी गाड़ी चोरी हुई है। गाड़ी को कहीं भी छोड़कर आएंगे और कहेंगे कि चोरी हो गई है। यहाँ कहीं सीसीटीवी कैमरा लगा है क्या?
कहीं गाड़ी छोड़ कर आइएगा, यहाँ कहिएगा कि चोरी हो गया। कहाँ कहीं कैमरा है, दिखाई देगा?
घटना रविवार देर रात शहर के जोगसर थाने की है। दरअसल SSP कई थानों का निरीक्षण करते हुए जोगसर थाना पहुंचे थे। उन्होंने यहां बाइक चोरी की रिपोर्ट लिखवानी चाहिए। इस पर उन्हें दरोगा के साथ ही सिपाही की भी लताड़ सुननी पड़ी। हालांकि तब तक थानाध्यक्ष अजय अजनबी को जानकारी मिल गई कि खुद SSP थाने में पहुंचे हैं। वो भागे भागे थाने पर पहुंचे। वहां मौजूद पुलिस वालों को खरी खोटी सुनाते हुए जानकारी दी कि रिपोर्ट लिखवाने आए शख्स और कोई नहीं बल्कि SSP साहब है। इस बात का पता चलते ही सभी के होश उड़ गए। थाने के सूत्रों के अनुसार सर्द रात की कनकनी में भी पुलिस वालों के माथे पर पसीना आ गया था।
शहर में भ्रमण करके सभी थाना की सुरक्षा व्यवस्था, संतरी ड्यूटी, ओडी पदाधिकारी ड्यूटी, इन सब का एक औचक निरीक्षण करके जायजा लिया कि रात्रि में थाना की क्या स्थिति है। कुछ दिन पहले सभी थाना को निर्देश दिया गया था कि रात्रि में गेट सब खुला रखेंगे, संतरी ड्यूटी, संतरी तैनात रहेंगे और ओडी में एक पदाधिकारी तैनात रहेंगे, ड्यूटी पर रहेंगे, ताकि रात के टाइम पर कोई इमरजेंसी सिचुएशन किसी के साथ हो जाती है तो कोई थाना पे आए तो उनकी शिकायत सुनकर तुरंत उनका वो हेल्प करें, समाधान करें। इस क्रम में आज छः सात थाना पे हम लोगों ने विजिट किया अभी रात में, तो एक जोगसर थाना को छोड़ के बाकी सभी थाना पे संतरी भी ड्यूटी हम लोगों को मुस्तैद पाए और ओडी पदाधिकारी में भी सब लोग मिले हम लोगों को, और जो भी हमने शिकायत की, मोटरसाइकिल चोरी की या रास्ते में कुछ गुंडा एलिमेंट के द्वारा गाली गलौज करने की, तो सब लोगों ने प्रॉम्प्टली रिस्पॉन्स किया, अच्छे से बिहेव किया। जोगसर थाना में कुछ पदाधिकारी थे जिन्होंने मोटरसाइकिल की चोरी की बात सुन के ठीक से बिहेव नहीं किया, उनकी कल काउंसलिंग की जाएगी, उनको कल चेतावनी दी जाएगी।
ब्यूरो रिपोर्ट, khabar madhya pradesh.